अप्रैल में होने वाली NASA human exploration rover challenge 2021 में भाग लेने के लिए ओडिशा के नवोन्मेष प्रसार स्टूडेंट एस्ट्रोनॉमी टीम यानी कि NaPSAT के 10 स्कूली छात्रों को चुना गया है। आपको बता दें कि नवोन्मेष प्रसार फाउंडेशन की एक पहल NaPSAT जो कि भुवनेश्वर में है, NaPSAT अंतरिक्ष में रुचि रखने वाले लोगों की एक टीम है जो विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए अंतरिक्ष प्रणालियों, रोवर्स, रॉकेट्स, उपग्रह और खगोल विज्ञान के डिजाइन को समझने और जानने में लगे हुए हैं। आइए नवोन्मेष प्रसार फाउंडेशन के फाउंडर अनिल प्रधान से ही समझते हैं कि NASA human exploration rover challenge 2021 क्या है, इसमें किन Students को चुना गया है और ये Students नासा के इस चैलेंज में क्या करने वाले हैं।
तो सबसे जो सुखद बात है इस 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 समय का वो ये है कि भारत में पहली बार किसी स्कूल Students का एक टीम है जिनको nasa rover challenge के लिए सिलेक्ट किया गया है। तो ये एक टीम हम लोगों ने क्रिएट किया वर्चुअली। अभी जस्ट जब कोविड टाइम आ गया, जब ज़्यादा मूव लोग नहीं हो पा रहे थे, उस समय में दस ऐसे बच्चों को हम लोगों ने निकाला पूरे उड़ीसा में से जो टेक्निकली बहुत साउंड थे, जो कुछ और करना चाहते थे, तो जो देश के लिए कुछ करना चाहते थे। तो वैसे हम लोगों ने दस बच्चों को पूरे उड़ीसा से निकाला। फिर हम लोगों ने उनको बहुत सारा ट्रेनिंग दिया और फिर हम लोगों ने अप्लाई किया nasa rover challenge के लिए। सो, पहली बार के लिए ऐसा हुआ है हिस्ट्री में कि एक ऐसा टीम जो उड़ीसा में है वो सिलेक्ट हुआ है nasa rover challenge के लिए। और ये एक ऐसा इंटरडिसिप्लिनरी टीम है जिसमें स्कूल Students ही नहीं, आईटीआई के Students भी हमारे साथ हैं। और ये लोग बनाने वाले हैं एक ह्यूमन rover, एक ऐसा rover जो मार्स की सतह पर चल सकता है, लेकिन ये पूरा ह्यूमन पावर्ड rover रहेगा। तो ये जो चैलेंज है, हम लोग को इनविटेशन आया है ना, नासा से, और ये जो चैलेंज है ये अप्रैल 2021 को होने वाला है। तो इस चैलेंज के लिए बच्चे अभी से ही नेक्स्ट चार पाँच महीने में एक rover बनाएंगे और उसको फिर हम लोग ट्रांसपोर्ट करेंगे नासा को, और फिर वहाँ पे जाके हम लोग अदर टीम्स के साथ जो अक्रॉस the world हैं उनके साथ हम लोग कॉम्पीट करेंगे और इंडिया को वहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। ये स्कूल स्टूडेंट का पहला टीम है जो इंडिया से गया है और उड़ीसा का पहला ऐसा टीम है जो इसको रिप्रेजेंट करने वाला है नासा में। दस बच्चे हमारे पास, सब दूसरे दूसरे बैकग्राउंड से हैं। कोई अभी स्कूल में पढ़ रहा है तो कोई अभी आईटीआई स्टूडेंट है, कोई भुवनेश्वर से है तो कोई मलकानगिरी से है। तो ऐसे अन्य अन्य जगहों से आए हैं और सबकी अपनी अपनी स्पेशलिटी है। कोई गाड़ी के, कोई rover के चेसिस पे काम कर रहा है तो कोई सस्पेंशन पे काम कर रहा है तो कोई ब्रेक्स पे काम कर रहा है। तो अभी जस्ट हमको ये चीज़ पता चला है कि हम लोग सिलेक्ट हुए हैं, छः तारीख को ही पता चला जब हम लोगों ने अपने रिपोर्ट्स को सबमिट किया था। नासा को हमारा रिपोर्ट बहुत अच्छा लगा और उन लोगों ने बोला इस टाइप का rover बिल्कुल बनना चाहिए।
तो छः तारीख को पता चला है और अभी से हम लोग फंड रेजिंग भी शुरू कर रहे हैं इस चीज़ के लिए। तो हम लोग कॉरपोरेट्स और इंडिविजुअल से यही रिक्वेस्ट करेंगे कि हमको सपोर्ट कीजिए सो दैट हम इस rover को बना के नासा को लेके जाए और इंडिया को रिप्रेजेंट करें। सिर्फ रिप्रेजेंट ही नहीं करें, वहाँ से जीत के भी वापस आएँ। जिसका तो ये चैलेंज हर बार होता है और जो भी विनिंग टीम होती है इनको अलग अलग सेक्टर्स में अवार्ड्स दिया जाता है और प्राइज़ मनी भी दिया जाता है। तो हम लोग हर सेक्टर के लिए कॉम्पीट करेंगे और चाहेंगे कि देश के लिए हम लोग एक अवार्ड लेके आएँ।
आइए सेलेक्ट हुए स्टूडेंट से ही जानते हैं कि नासा के इस चैलेंज के लिए सेलेक्ट होने पर उनका क्या कहना है।
So, uh, what happened was that I knew about, uh, NaPSAT, uh, like while I was browsing about astronomy and stuff, and I was really interested like what they were doing and all the undergoing projects in like under, uh, NAPSIL and NaPSAT. So I was really interested and I decided to try out for this, uh, team NaPSAT, and, uh, fortunately I got selected among the 800 students who applied for this. So, uh, we got, uh, selected, uh, for the NASA Human Exploration Rover Challenge 2021. We are the first team from Odisha to get selected and the first high school student team from India, because like there are two categories. One is from like 14 years to 19 years and another one is college division. We are the first one to get selected in the high school category. So we are going to go to Huntsville, Alabama in, uh, April 2021, and we are going to represent India over there in this competition.
सो, मैं वैसे ही मतलब मुझे एस्ट्रोनॉमी और चीज़ें लाइक बनाने में ये सब बहुत इंटरेस्टेड था। तो मैं ऐसे एक एक दिन गूगल में सर्च कर रहा था और बहुत सारे रिसर्च पे मतलब रिसर्च पेपर्स ढूंढ रहा था। तो वहाँ पे मतलब मुझे इनका नवोन्मेष प्रसार NaPSAT का साइट मिला। तो मैंने देखा ये लोग ऐसे कंपटीशन कर रहे हैं, मुझे लाइक बहुत इंटरेस्ट है ये सब चीज़ में, तो मैंने अप्लाई किया। फिर हमारा टीम सिलेक्शन हुआ, हमने काम किया इस चीज़ पे, हमने फिर हमने रिपोर्ट भेजा नासा को और छः तारीख को हमको फिर गुड न्यूज़ मिला हम कि मतलब हम लोग सिलेक्ट हो गए। तो फिलहाल तो वही है। तो ये जो है ये एक ह्यूमन पावर्ड rover है, मतलब इसको हम ह्यूमंस चलाएंगे। जैसे हम साइकिल चलाते हैं पेडल से, वैसे इसमें भी मतलब पेडल्स होंगे, हमको वो पेडल से चलाना है। बस इसमें डिफरेंस क्या है, ये फोर व्हीलर है और इसको मतलब दो लोग मिलके चलाएंगे। नहीं, रोड में तो नहीं, आ, ये हम लोग बना रहे हैं इसको मतलब मून में, मार्स में जो टेरेंस होते हैं वहाँ पे चलने के लिए बना रहे हैं। तो वहाँ का टेरेन जो स्मूथ ही नहीं है, यहाँ पे छोटे छोटे मतलब गड्ढे होते हैं, बोल्डर्स होते हैं, तो उसको संभालने के लिए हमको एक मेन फ्रेम डिज़ाइन करना पड़ा। हमको भी सस्पेंशन में भी बहुत सारे चेंजेस करने पड़े। सो लाइक हमें उसको इतना स्ट्रॉन्ग बनाना था कि दो लोग का वेट भी उठा सके और साथ ही अ, मतलब इतना इजी भी हो चलाने के लिए, ज़्यादा मुश्किल ना हो, बहुत ज़्यादा, मतलब ज़्यादा स्टिफ नहीं होना चाहिए स्टीयरिंग, आसानी से चलना चाहिए। और मतलब फिलहाल तो वही है। इसको हम अर्थ पे टेस्ट करेंगे, अगर मतलब सब कुछ टेस्ट करेंगे, अगर सब ठीक ठाक हुआ तो ज़रूर ये मतलब मून में जाएगा। नासा का जो एक मिशन था अपोलो मिशन, जो कि पहला मैन था वो मतलब मून में गए थे, जो उसी का ही सेकेंड पार्ट होगा आर्टेमिस, जो कि 2024 में एम किए हैं। तो उसी के लिए हम लोग अभी rover बना रहे हैं। तो इसका क्या होगा, हम मतलब वर्ल्ड में जितने भी है टोटल 100 टीम्स है, सारे अपना अपना डिज़ाइन लेके नासा में जाएंगे, हम लोग कम्पीट करेंगे, रेस करेंगे और उसी बेसिस पे नासा अपना एक, अ, मतलब rover बनाएगा या फिर हमसे डिज़ाइन लेगा, हमारा डिज़ाइन अगर मतलब उनको अच्छा लगा तो।